नमस्कार दोस्तों, मैं रोहित NauKri ZoNE में मैं एक बार फिर से आपका हार्दिक अभिनंदन करता हूं। दोस्तों, यह वीडियो जो मैं लाया हूं यह आपका Aaroh bhag 2 और Vitan bhag 2 बुक में जितने भी आपके कहानियां हैं, कविता है, सभी के लेखक के जन्म तिथि और आपका निधन तिथि के जो है एक संपूर्ण डाटा लाया हूं। और सारे जो भी आपके जो है जन्म दिवस और आपका जो है आपका निधन दिवस, ये सारे सिर्फ और सिर्फ एनसीईआरटी बुक से लिया गया है। और मुझे उम्मीद है दोस्तों यह आप लोग यह वीडियो आप लोगों को काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेगा। दोस्तों, मैं सिर्फ और सिर्फ एनसीईआरटी बुक से ही लिखा हूँ। दोस्तों, यदि मान लीजिए कि कभी भी कोई दिक्कत होता है, यदि आप लोगों को चैलेंज करना होता है जेएसएससी को, तो आप जो है सिर्फ रेफरेंस दीजिएगा एनसीईआरटी बुक का ही। तो एनसीईआरटी बुक से ही आप लोग जन्म दिवस है और आपका जो है मृत्यु दिवस है वो याद करें, ताकि आप लोग आगे जाके आप लोगों को क्लेम करने में आसानी हो। बाकी दोस्तों आप लोगों की मर्जी, कोई दिक्कत नहीं है। विकिपीडिया में जो दिया हुआ है उसका भी मैंने बता दिया है। बाकी आप लोगों की मर्जी, आप जहां से आंसर आप दे सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। मुझे आप लोगों को कुछ बताना था इसलिए मैं आप लोगों को कुछ बता रहा हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं। आपका प्रथम है आपका श्री हरिवंश राय बच्चन जी से। तो इन्होंने आपका लिखा है आत्मपरिचय और दिन जल्दी जल्दी ढलता है, ठीक है। आपका जो है इनका जन्म आपका इलाहाबाद उत्तर प्रदेश में हुआ है आपका 1907 ईस्वी को, याद रखिएगा इलाहाबाद उत्तर प्रदेश 1907 ईस्वी को जन्म हुआ था। और आपका मुंबई में 2003 में इनका निधन हुआ था, ठीक है। 1942 से लेके उन्नीस सौ बावन तक यानी करीब 10 वर्षों तक ये इलाहाबाद आपका विश्वविद्यालय में यानी इलाहाबाद यूनिवर्सिटी उत्तर प्रदेश में ये हेडमास्टर यानी प्रधानाध्यापक रह चुके हैं, ठीक है। नेक्स्ट है आपका आलोक धन्वा जी। आलोक धन्वा जी द्वारा रचित है आपका पतंग कविता, ठीक है। इनका जन्म आपका मुंगेर जिला में हुआ है, बिहार आपका राज्य में 1948 में, ठीक है। इनके मृत्यु के बारे में कुछ नहीं लिखा है। आगे बढ़ते हैं आपका Kunwar Narayan. Kunwar Narayan का जो जन्म हुआ है आपका 19 सितंबर 1927 ईस्वी को, यानी 19 सितंबर 1927 को उत्तर प्रदेश में आपका जन्म हुआ है, ठीक है। ये लेखक है आपके कविता के बहाने और बात सीधी थी, याद रखिएगा Kunwar Narayan जी लेखक है कविता के बहाने और बात सीधी थी की, ठीक है। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, अगला है आपका जो है आनंद यादव। आनंद यादव जी द्वारा रचित है आपका जूझ, ठीक है। यह आपका इनका जो जन्म हुआ है आपका 1935 ईस्वी में हुआ है, ठीक है। और जन्म हुआ है आपका कागल जो आपका कोल्हापुर में पड़ता है आपका महाराष्ट्र राज्य के अंदर, ठीक है। आनंद यादव द्वारा रचित है जूझ, जन्म हुआ है 1935 ईस्वी को कागल कोल्हापुर में आपका महाराष्ट्र राज्य में, ठीक है। Om Thanvi, Om Thanvi जी का जो है जन्म आपका बीकानेर राजस्थान में हुआ है उन्नीस सौ सत्तावन ईस्वी को। याद रखिएगा, Om Thanvi जी का जन्म हुआ है उन्नीस सौ सत्तावन ईस्वी को बीकानेर राजस्थान में। और आपका Om Thanvi जी लेखक है अतीत दबे पाँव के, ठीक है, जिसमें आपका मोहनजोदड़ो के बारे में आपका बताया गया है, ठीक है। ये जो है आपके एडिटर्स गिल्ड ऑफ इंडिया के महासचिव भी रहे, ठीक है दोस्तों। ये क्वेश्चन आप लोगों का पूछ सकता है जो मैंने आपको बताया कि इनमें से कौन सा लेखक एडिटर्स गिल्ड ऑफ इंडिया के महासचिव रहे, इसमें आपका Om Thanvi जी रहेगा, आपको वो मार्क करना है, ठीक है। ये क्वेश्चन काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है दोस्तों। नेक्स्ट है आपका Anne Frank. Anne Frank जो है, Anne Frank लेखक है आपका डायरी के पन्ने से, ये आपके जो बुक है उसमें जो आपका है वितान भाग 2 उसमें है। और इनका जन्म हुआ आपका जर्मनी, जो है आपका जर्मनी कंट्री है उसके एक फ्रैंकफर्ट शहर में इनका जन्म हुआ है। जन्म हुआ था इनका आपका 12 जून उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी को इनका जन्म हुआ था, ठीक है। 2 जून 1942 से लेके 4 अगस्त 1944 तक ये आपके गुप्त आवास में छुपे रहे। 1945 में आपका जो है नाजियों के यातना गृह में जो इनका आपका मौत हो गया, ठीक है। 1945 में नाजियों के यातना गृह में इनका मौत हो गया Anne Frank का, ठीक है। ये जो लेखक थे ये डायरी के पन्ने के जो आपका है the diary of a young girl, उसका आपका हिंदी वर्जन है। अगला आपका फिराक गोरखपुरी जी। फिराक गोरखपुरी जी लेखक है आपका रुबैया और गजल, ठीक है, ध्यान दीजिएगा, फिराक गोरखपुरी लेखक है रुबैया और गजल। इनका जन्म हुआ है आपका 28 अगस्त अठारह सौ छियानवे ईस्वी आपका गोरखपुर उत्तर प्रदेश में, ठीक है। फिर से देखिए, फिराक गोरखपुरी जी का जन्म आपका जो हुआ है 28 अगस्त अठारह सौ छियानवे ईस्वी को गोरखपुर में उत्तर प्रदेश में, ठीक है। ये लेखक है रुबैया और आपका गजल। इनका जो आपका निधन हुआ है ये आपका 1983 यानी उन्नीस सौ तिरासी में हुआ है इनका जन्म, ध्यान दीजिएगा उन्नीस सौ तिरासी में, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, Umashankar Joshi जी। Umashankar Joshi जी का जो खेत था वो आपका छोटा था और बगुले के पंख गिनते थे हुए खेत पे बैठ के, ठीक है। Umashankar Joshi जी आपका जो है लेखक है छोटा मेरा खेत और बगुले के पंख, ठीक है। इनका जन्म आपका हुआ है गुजरात राज्य में 1911 ईस्वी में। Umashankar Joshi का जी का जन्म हुआ है गुजरात राज्य में 1911 ईस्वी में। ये आपके गुजराती कवि हैं, ठीक है, ध्यान दीजिएगा, पूछ सकता है कि Umashankar Joshi जी किस भाषा के कवि, आपका आंसर होगा गुजराती कवि। इनका निधन हुआ है आपका 1988 ईस्वी को, ठीक है। 1911 और 1988, ये 77 साल आप माइनस करके याद रख सकते हैं, ठीक है।
अगला है महादेवी वर्मा जी। महादेवी वर्मा जी जो है एक छायावाद के चार प्रमुख स्तंभों में से एक है। इन्हें आधुनिक युग का मीरा के नाम से जाना जाता है। ये दोनों क्वेश्चन काफ़ी महत्वपूर्ण है, इसलिए मैंने आप लोगों को बताया। ये लेखक है आपके भक्तिन कहानी के, ठीक है। भक्तिन कहानी में पिछले बार आपका तीन से सात चार क्वेश्चन आपका भूराजस्व कर्मचारी में आया हुआ था। इन्हें पद्म भूषण आपका पुरस्कार मिला है उन्नीस सौ छप्पन ईस्वी को, 1956 को। इनका निधन हुआ है 1987 को, ठीक है। इलाहाबाद में इनका निधन हुआ है, याद रखिएगा, निधन हुआ है महादेवी वर्मा जी का इलाहाबाद में शहर में उन्नीस सौ सतासी ईस्वी को। इनको पद्म भूषण पुरस्कार दिया गया भारत सरकार की तरफ से उन्नीस सौ छप्पन ईस्वी को। और उन्नीस सौ तिरासी में इनको ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला था। यामा एक लेख था उनके लिए, यामा नाम था, यामा क्या था आपका, यामा। इसके लिए इनको आपका ज्ञानपीठ जो है आपका पुरस्कार मिला था उन्नीस सौ आपका तिरासी ईस्वी में, ठीक है। इनका जो आपका निधन हुआ था वो आपका उन्नीस सौ जो है, इनका जो जन्म हुआ था आपका 1907 ईस्वी में आपका हुआ था फारूखाबाद में, याद रखिएगा 1907 ईस्वी में फारूखाबाद में इनका जन्म हुआ है। इनका निधन हुआ है आपका उन्नीस सौ सतासी ईस्वी इलाहाबाद में। पद्म भूषण इनको पुरस्कार मिला उन्नीस सौ छप्पन को। यामा के लिए अठारह सौ तिरासी में इनको ज्ञानपीठ पुरस्कार से सम्मानित किया गया। अगला है आपका जैनेंद्र कुमार जो लेखक है आपके बाजार दर्शन के, ठीक है। और आपका जो है 1905 ईस्वी में आपका अलीगढ़ उत्तर प्रदेश में जन्म हुआ है। जब बंगाल विभाजन हुआ था उस समय, याद रख, याद रख सकते हैं इस तरह से। 1990 में आपका जो है इनका निधन हुआ था जैनेंद्र कुमार जी का। उन्नीस सौ नब्बे, ये आपके टोटल पचासी ईयर तक शायद आपका बचे हुए हैं, माइनस करके देख लीजिए। ऐसा भी क्वेश्चन पूछ सकता है, स्पेशली Anne Frank के बारे में, वो कितने सालों तक आपका जीवित रही, ठीक है। जैनेंद्र कुमार जी लेखक है बाजार दर्शन के। 1905 ईस्वी अलीगढ़ उत्तर प्रदेश में इनका जन्म हुआ है। 1990 में इनकी मृत्यु हुआ है जैनेंद्र कुमार जी का, ठीक है। अगला है आपका धर्मवीर भारती जी। धर्मवीर भारती जी जो है आपका काले मेघा पानी दे के लेखक है, ठीक है। और 1926 ईस्वी इलाहाबाद उत्तर प्रदेश में इनका आपका जन्म हुआ है। 1926 ईस्वी इलाहाबाद उत्तर प्रदेश में उन्नीस सौ संतानवे ईस्वी को इनका निधन हुआ है, ठीक है। ये जो धर्मवीर भारती जी है ये दूरदर्शन के आपका जो पहले धारावाहिक था उनके ये लेखक है धर्मवीर भारती जी, ठीक है। अगला है आपका फणीश्वर नाथ रेणु जी। फणीश्वर नाथ रेणु जी लेखक है पहलवान की ढोलक, जिसमें लुट्टन पहलवान के बारे में बताया गया है। फणीश्वर नाथ रेणु जी लुट्टन पहलवान के बारे में बताया पहलवान की ढोलक में। इनका जन्म आपका जो हुआ है चार मार्च 1921 में हुआ है, ठीक, याद रखिए चार मार्च 1921 औराही हिंगन उनके जो है गांव का नाम है, ठीक है। जिला पूर्णिया उस समय था, अब जिला है अररिया है और यह आपका बिहार में पड़ता है, ठीक है।
औराही हिंगान जो है आपका है, इनके गांव का नाम है। जिला पूर्णिया पहले पड़ता था, अब जो है अररिया जिला में पड़ता है और ये आपका बिहार राज्य के अंदर आता है। इनका जो निधन हुआ था यह पटना में आपका 11 अप्रैल उन्नीस सौ संतानवे ईस्वी को इनका निधन हुआ था। 11 अप्रैल उन्नीस सौ संतानवे ईस्वी पटना बिहार में इनका निधन हुआ है। अगला है आपका विष्णु खरे जी, ये आपके जो चार्ली चैपलिन यानी हम सब के लेखक हैं। विष्णु खरे जी चार्ली चैपलिन यानी हम सब के लेखक हैं। 1940 ईस्वी में इनका जन्म हुआ है छिंदवाड़ा मध्य प्रदेश में, ठीक है। अगला है आपका जो है रजिया सज्जाद जहीर जी, जो लेखक है आपके नमक कहानी के, ठीक है, जिसमें सोफिया और सिख बीबी के बारे में कहानियाँ हैं। इनका जन्म आपका 15 फरवरी 1917 ईस्वी अजमेर राजस्थान में हुआ है, ठीक है। जन्म है आपका 15 फरवरी 1917 रजिया सज्जाद जहीर जी का। इनकी जो निधन दिवस है वह आपका है 18 दिसंबर 1979 यानी 18 दिसंबर उन्नीस सौ उनासी इनका निधन है आपका रजिया सज्जाद जहीर जी, ठीक है। अगला है आपका हजारी प्रसाद द्विवेदी जी, ये भी आपके जो छायावाद के चार प्रमुख स्तंभों में से एक है हजारी प्रसाद द्विवेदी जी। ये लेखक है आपके सीरीज के फूल की, ठीक है। और आपका जो है ये इनका गांव का नाम है आरत दुबे का छपरा, गांव का नाम है आरत दुबे का छपरा। जो आपका जो है इनका जन्म 1907 ईस्वी में बलिया उत्तर प्रदेश में इनका जन्म हुआ है। 1907 ईस्वी बलिया उत्तर प्रदेश, गांव का नाम आरत दुबे का छपरा। और इनका निधन हुआ है आपका 1979 दिल्ली में, याद रखिएगा 1979 दिल्ली, ठीक है। अगला है बाबा साहेब Bhimrao Ambedkar जी, जिन्होंने लिखा है जाति प्रथा श्रम विभाजन और मेरी कल्पना आदर्श समाज, ठीक है। इनका जन्म जो हुआ है आपका हुआ है आपका 14 अप्रैल अठारह सौ इक्यानवे महू मध्य प्रदेश में, 14 अप्रैल अठारह सौ इक्यानवे महू मध्य प्रदेश। इनका जो निधन हुआ है आपका दिसंबर 1956 ईस्वी दिल्ली में हुआ है, ठीक है, 1956 ईस्वी दिल्ली में। अगला है Manohar Shyam Joshi जी, जो आपके लेखक है सिल्वर वेडिंग के। इनका जो आपका जो जन्म हुआ है दोस्तों वह आपका हुआ है 1935 कुमाऊं में, ठीक है। कहाँ हुआ है? 1935 आपका कुमाऊं में। दोस्तों ये आपका एनसीईआरटी बुक में दिया है, ठीक है। आपका जो विकीपीडिया में दिया है वह है दिया हुआ है आपका 9 अगस्त आपका जो है 1933 ईस्वी, ठीक है। तो आप जो मानना हो मैंने आप लोगों को दोनों बता दिया। एनसीईआरटी बुक में दिया है Manohar Shyam Joshi जी का जन्म 1935 में, 1935, 1935 आपका कुमाऊं में हुआ है, ठीक है। और इनका निधन आपका 2006 में निधन हुआ है, तारीख है आपका 30 मार्च 2006, 30 मार्च 2006 को इनका निधन हुआ है आपका दिल्ली में है Manohar Shyam Joshi जी का, ठीक है।
एनसीईआरटी बुक में दिया है आपका 1935 ईस्वी कुमाऊं, और आपका विकिपीडिया में दिया है आपका 9 अगस्त 1933 ईस्वी। आप लोगों को जो याद करना हो या फिर जिस दोनों याद कर लीजिए, ऑप्शंस में जो भी आपका आंसर हो ऑप्शंस में वो आप मार्क कर लीजिएगा, ये इस बात का ध्यान रखिए, ठीक है। अगला है आपका रघुवीर सहाय जी। रघुवीर सहाय जी लेखक है कमरे में बंद अपाहिज, जिसमें दूरदर्शन के लोगों को इंटरव्यू जो लेते हैं उनके आपके जो है मनो क्या बोलते हैं आपका जो है दिमाग के बारे में बताया गया है कि किस तरह अपने जो टीआरपी के लिए किसी विकलांग का मजाक उड़ाते हैं। इनका जो आपका जो जन्म हुआ है उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी लखनऊ उत्तर प्रदेश में इनका जन्म हुआ है। उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी लखनऊ उत्तर प्रदेश में इनका निधन उन्नीस सौ नब्बे में दिल्ली में हुआ है, ठीक है। रघुवीर सहाय जी कमरे में बंद अपाहिज के लेखक हैं। उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी लखनऊ उत्तर प्रदेश में इनका जन्म हुआ है। उन्नीस सौ नब्बे में दिल्ली में इनका निधन हुआ है, ठीक है दोस्तों। अगला है गजानन माधव मुक्तिबोध। गजानन माधव मुक्तिबोध लेखक है, सहर्ष स्वीकारा है का। इनका जन्म हुआ है तेरह नवंबर 1917 श्योपुर, जो आपका ग्वालियर में पड़ता है और यह आपका मध्य प्रदेश राज्य के अंतर्गत आता है। तेरह नवंबर 1917 श्योपुर ग्वालियर मध्य प्रदेश गजानन माधव मुक्तिबोध का जन्म हुआ है। ये लेखक है, सहर्ष स्वीकार्य है के। और आपका जो है 11 सितंबर उन्नीस ईस्वी न्यू दिल्ली में इनका निधन हुआ है। 11 सितंबर उन्नीस ईस्वी न्यू दिल्ली में इनका निधन हुआ है, ठीक है। शमशेर बहादुर सिंह लेखक है उषा, उषा कविता के, और इनका जन्म 13 जनवरी 1977 ईस्वी देहरादून जो आपका उत्तराखंड में पड़ता है वहाँ हुआ है। आपका उन्नीस सौ तिरानवे दिल्ली में इनका निधन हुआ है, ठीक है, शमशेर बहादुर सिंह जी का। अगला आपका Suryakant Tripathi Nirala जी। Suryakant Tripathi Nirala जी जो छायावाद के जो चौथे स्तंभ में से एक भी ये भी हैं सूर्यकांत त्रिपाठी, इनका निराला जो है आपका निक नेम है, ठीक है। ये लेखक है बादल राग कविता के। बादल राग कविता का मैं जो वीडियो है दोस्तों आज शाम तक अपलोड कर दूंगा, आप लोग चिंता ना करें। ये आपका जो है आखिरी जो चैप्टर होगा आपका Aaroh bhag 2 वितान भाग 2 का। इनका जो पारिवारिक गांव है आपका है गढ़ाकोला उन्नाव, ठीक है, उत्तर प्रदेश। पूछ सकता है कि Suryakant Tripathi Nirala जी का जो है पारिवारिक है या फिर पैतृक गांव कौन सा है, तो आपका आंसर होगा गढ़कोला उन्नाव उत्तर प्रदेश में पड़ता है, ठीक है। आपका Suryakant Tripathi Nirala जी का जन्म जो हुआ आपका अठारह सौ निन्यानवे ईस्वी में हुआ है। महिषादल जो आपका मेदिनीपुर आपका जो जिला पड़ता है आपका जो वेस्ट बंगाल यानी पश्चिम बंगाल के अंदर का महिषादल में। और आपका जो इनका जो निधन हुआ आपका इलाहाबाद उत्तर प्रदेश में हुआ है नाइनटीन सिक्सटी वन, उन्नीस सौ इकसठ ईस्वी में, ठीक है।
अब बात करते हैं Tulsidas जी की। Tulsidas जो है ये आपके उत्तरकांड, कवितावली, लक्ष्मण मूर्छा, ये तीनों के लेखक हैं जो आपका Aaroh bhag 2 में दिया गया है। इनका जो जन्म जो है आपका अनुमानित 1532 ईस्वी बांदा जिला जो आपका जो है उत्तर प्रदेश में हुआ है। इनका गांव का नाम राजापुर गांव है, ठीक है, याद रखिएगा राजापुर गांव। ये लेखक आपके अवधी और ब्रज भाषा के, ठीक है। और आपका जो है 1923 ईस्वी में काशी में इनका निधन हुआ है, ठीक है, 1923 ईस्वी काशी, याद रखिएगा 1923 ईस्वी काशी Tulsidas जी का निधन हुआ है। 1532 ईस्वी बांदा उत्तर प्रदेश में इनका जन्म हुआ है। इनके गांव का नाम राजापुर गांव है, ठीक है। तो दोस्तों ठीक है, मैं वीडियो यहीं पर समाप्त कर रहा हूं। आप हमें ज़रूर बताइए यह वीडियो आप लोगों को कैसा लगा। यदि वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करना ना भूलें दोस्तों, कमेंट करना ना भूलें और अपने दोस्तों के साथ शेयर भी करना ना भूलें। तो धन्यवाद दोस्तों।